Hello friends, my name is Sona and you are watching my channel that is Sona Art. दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक यूनिक और बहुत ही प्यारा सा wall hanging. और लास्ट वीडियो में मैंने ये जो साइड में दिख रहा है ऐसे टू टाइप्स के सेल्फ्स हमने बनाए थे। अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हैं तो उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पर एक सूखी लकड़ी ली है, ये आपको कहीं पर भी रोड साइड पे मिल जाएगी। अब कटर की हेल्प से हमें इसकी स्किन को रिमूव कर लेना है। स्किन निकलने के बाद कुछ इस तरह दिख रही है। अब स्टिक पे मैं पेन से रैंडमली सिंपल सी डिज़ाइन क्रिएट कर रही हूँ, क्योंकि बाद में इसमें हम पेंट करने वाले हैं। और अगर आप पेंट नहीं करना चाहते हैं तो जूट रोप से कवर भी कर सकते हैं, या फिर ऐसे ही रखेंगे तो भी ये बहुत ही अच्छा लगेगा। पर मैं स्टिक को थोड़ा कलरफुल लुक देना चाहती थी, इसलिए इस तरह सिंपल सी डिज़ाइन करके उस पर पेंट करूँगी। इस तरह पूरी स्टिक पे मैंने डिज़ाइन बना ली है। आप कोई भी डिज़ाइन बना सकते हैं जो भी आपको आती हो। अब यहाँ पर मैंने फेविक्रिल का वाइट एक्रेलिक कलर लिया है और अब पेंट करेंगे। अब दूसरे कलर के लिए वाइट और मर्जेंटा दोनों एक्रेलिक कलर ही है, दोनों को मिक्स करके थोड़ा लाइट कलर बनाएंगे और उससे पेंट करेंगे। अब पूरी स्टिक पे कलर हो गया है और इसे ड्राई होने के लिए छोड़ देंगे। और अब टेसल्स बनाएंगे। टेसल्स बनाने के लिए मैंने यहाँ पर वूल थ्रेड लिया है और एक कार्डबोर्ड में से चार पॉइंट पाँच सेंटीमीटर का एक टुकड़ा कट कर लिया है। और अब टेसल्स बनाना स्टार्ट करेंगे। और कार्डबोर्ड में हमें इस तरह से चालीस राउंड लगाने हैं।
अब चालीस राउंड हो जाने के बाद नीचे से कट कर लेना है और ऊपर की ओर इस तरह से एक नोड लगा लेना है। अब एक्स्ट्रा थ्रेड को कट कर लेंगे और अब कार्डबोर्ड में से निकाल लेंगे। अब इस तरह बराबर करते हुए ऊपर की साइड भी एक नोड लगा लेना है। अब नीचे से बराबर करते हुए नीचे से सारे थ्रेड को हम कट कर लेंगे। अब जो नीचे एक्स्ट्रा थ्रेड है उसे हम कट कर लेंगे। इस तरह से सारे टेसल्स हम रेडी कर लेंगे। अब मैंने इस wall hanging को बनाने के लिए नाइन टेसल्स रेडी कर लिए हैं। आप यहाँ पर कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब थ्रेड को नीचे से इस तरह ऊपर की ओर निकाल लेना है। अब मैंने यहाँ पर गोल्डन पर्ल्स का यूज़ किया है। आप कोई भी मटेरियल ले सकते हैं जो भी अवेलेबल हो आपके पास। अब इस तरह रेडी हो जाने के बाद स्टिक के साथ अटैच कर लेना है। इस तरह नोड लगाकर हैंग कर देना है। अब इस तरह से सारे टेसल्स को हम हैंग कर लेंगे। ये सारे टेसल्स मैंने नीचे से ट्रायंगल शेप में हैंग कर दिए हैं और हैंग करने के लिए एक थ्रेड मैंने स्टिक के साथ भी अटैच कर ली है। तो चलिए अब रेडी हो चुका है। अब इसे वॉल पे हैंग कर देंगे। तो दोस्तों ये हैंग करने के बाद बहुत ही खूबसूरत लग रहा है और इसे बनाकर आप अपने घर के किसी भी कॉर्नर को ब्राइटन अप कर सकते हैं।
Actually it's mobile, तो आप इसे किसी भी कॉर्नर में लगा सकते हैं और एक रूम से दूसरे रूम में आप इसे फिक्स भी कर सकते हैं। आप अपने लिविंग एरिया में भी लगा सकते हो। It's going to enhance the whole decor of that particular areas. So guys, it's very easy to make as well. और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आज का ये डी I Y आपको कैसा लगा दोस्तों। और आप ज़रूर घर पर बनाएं और अपने रूम को सजाएं, अपने घर को एक सुंदर लुक दें। और अगर मेरे चैनल पे नए हैं और फर्स्ट टाइम आप मेरी वीडियो को देख रहे हैं तो please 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 like and subscribe करना मत भूलिए। तो मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।